इसको कैसे किया जाता है इसको कैसे किया जाता है इसको करने करें के लिए आपको क्या क्या चाहिए इसको करने का क्या तरीका है कैसे आपको समान लूनना है कैसे आपको स्टोर बनाना है औलाइन कैसे इसको बेचना है बेचना है कितने तरीके होते है इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जा रहा हूँ हाई फ्रेंज आज किस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि e-commerce कैसे स्टार्ट करते हैं e-commerce जो होता है drop shipping होता है कैसे होता है कि आपको e-commerce करने के लिए आपको क्या क्या चाहिए तो सुनू करते हैं आज का एक और दबस वीडियो नमस्ते आज आप सुस्तियकाल दोस्तों मेरा नाम है अश्रीश और आप देख रहे हैं फीडियाम लाश्टाइब आज करते हैं आपको बताया कि मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि आप कैसे e-commerce से पैसे कमा सकते e-commerce होता क्या पहले समझ लीजिए e-commerce dropshipping आप देखते है Amazon यहाँ पर मैंने Amazon इंडिया कोल के रखता है यहाँ पर देखिए यह यहाँ पर यह समान बेते यह भी e-commerce website है यहाँ मैंने तीन कोल के रखता है Amazon.in एक Amazon.com जो अमेरिका का है Amazon.in इंडिया का है Amazon.com है अमेरिका का Amazon.com.uk है इंगलेंड का UK का तो मैं यह बेचता हूँ मैं इंडिया में तो अभी नहीं बेच रहा हूँ मैं US और UK में बेचता हूँ विकॉस में US dollar में बेचते है UK में British pound में बेचते है इससे क्या होता है कि dollar value बहुत हाई होता है pound value बहुत हाई होता है मैंने आप YouTube में अपने चैनल पर वीडियो बनाया हूँ है कि इसको मैंने कैसे branding किया था तो मैं फिर से branding के बारे में नहीं बता हूँगा आप जाके मेरा वीडियो देखिए उसमें आपको पता चल जाया कि branding मैंने इसको कैसे किया था अब देखिए इसके दो तरीके होते है ठीक है एक यह तो होता है कि हम इस पर एड रन करते हैं तो मैं बेसिकली क्या करता हूँ मैं करता था पहले तक अभी मैंने छे मेने से एक निया प्रोसेस टार्ट किया तो पहले मैं क्या करता था कि मैं इस पर एड्स रन करता था फेस्बूक से इसमें मैं एड रन करता था यह प्रोड प्रोडक्ट है इसके मैंने बनाया हुआ है अगर आपको जानना है कि कैसे स्टोर बनाते हैं बहुत अच्छा से बनाना पड़ता भाई यह एक आर्ट है, इसके मैंने बहुत पैसा खर्चा किया है बहुत मह solvent से बनाया इसको तो इसको आप देखेए यह मेरा इसमें है क्या प्रोड़क्ट क्या यह देखें कॉंपरेशन सॉक्स है यह सॉक्स क्या है नहीं यह लोगों को जिनको पैर में दर्द होता है जैसे प्रेगनेंट वूमेन हो गए और लेडीज हो गई बहुत सारे लड़कों को भी आदमी के भी एतलेट्स के भी जो दौरते भ भागते हैं गुटने पैर में दर्द हो जाता है तो इसको पहने से बहुत रिलीव मिलता है पैर में ठीक है बहुत ही जैनुरी बहुत ही अच्छा प्रोड़क्ट है और इसका मैंने नाम रखा हुआ है 22 ब्रिटिस पाउंड में है यह और तीन मैंने वराइटी है जो सबसे यहां मैं आपको बता है इसको मैं बेचता कैसा हूँ तो पहले मैं क्या करता था जैसे मुझे यूके में बेचना है ठीक है यह मैंना यूके मार्केट है बिकर मैं ब्रिटिस पाउंड में बेच रहा हूँ जिस भी कंट्री में बेचता हूं वहां के लोकल करीश में बेचन तो सबसे पहला lesson number one है आप जिस country में sell करना चाहते हैं आप उस country के local currency में उसको sell कीजिए because उससे फायदा होता है और दूसरी बात यहाँ पे होगे कि जब मैंने यह मेरा समान है तो इसको मैं add लगाता है तो देखिए अब यह मेरा add account है मैं Facebook के अंदर जाता हूँ Facebook में हर किसी के Facebook में add account होता है आप जाइए यहाँ पर अगर आपका Facebook में add account है तो देखिए सबसे पहले store बनता का है store बनता है मैंने बनाया होगा Shopify.com ठीक है मैं लिंक छोड़ दूँगा वह यह Shopify.com लॉग इन ने Shopify.com है इस पर जाके इस पर free trial भी मिलता है और उसके बाद आपका I think seven days यह three months कुछ free trial है देख रहे हैं free trial then get your first three months for one dollar per month आप सो इतना सस्ता है वह यह Shopify.com है देखिए तो हम यह store यहां पर सुरू करते है Shopify.com पर मेरा यह store बना हुआ है तो यहां पर आपको जाना है इस फ्री ट्रायल स्टार्ट करना है बिलकुल ही है आप free trial कीजिए यहां पर पहले तीम मेहने के लिए आपको एक डॉलर पर मन मतल़ा 80 रुपया पर मन में आपका store स्टार्ट हो जाएग अब देखिए उसके बाद हमको बेचना कैसे है तो बेचने के दो तरीके होते हैं तो हम बेचते कहां कहां पर यह मैंने बताया आपको Facebook में जा कर बेचते हैं Facebook में क्या होता आपका Facebook अकाउंट होगा तो वहां पर जाके Facebook अगर आपका अकाउंट होना चाहिए उसके बाद business business.facebook.com business.facebook.com पे जाएए ठीक है यह अभी आच्छा B-S-I-N-E-S-S यहाँ पे जाएए अगर आपका जब अकाउंट बन जाएगा फिर आपका अकाउंट ऐसा हो जाएगा अब देखिए बेचने के दो तरीके होते यह पेड मेठेड है इसमें आपको पैसे पे करने पड़ेंगे ठीक है थोड़ा बहुत पैस कि मैं पैसे लगाता हूं देखिए मैंने यहां पर 38,000 दॉलर लगा यहां पर यहां पर इंडिया में बेचा था मैंने इंडिया में इंडियन अकाउंट बनाया हुआ है इंडिया का रुपीज के लिए यहां पर इतने सारे में अकाउंट है यह तो फिर भी कम है बहुत सारे अकाउंट मेरे दूसरे लैप्टॉप पर आपको एक अकाउंट मे दे रहा हूं कि कैसे e-commerce चलता है तो या तो आप उस पर Google आड़न कर सकते हैं या आप उस पर Facebook आड़न कर सकते हैं तीसरा होता है SEO Search Engine Optimization समझें Search Engine Optimization क्या होता है कि लोग कुछ भी जाके Google पर ढूंडे जैसे मेरा compression socks है ठीक है compression socks मैंने type किया मैंने compression socks type किया मुझे चाहिए तो यह देखिए यह अपने आप उपर में आ गया ठीक है तो इसको बोलते है organic traffic पर इसके लिए क्या होता है इसके लिए आपको SEO पर काम करना पड़ता है तो मैं क्या कर रहा हूं अभी मैं अभी मैंने paid traffic तो मैं चलाता ही चलाता हूं पर मैंने एक team को hire किया का मुझे knowledge है मैं सीख रहा हूं search engine optimization तो दो तरीके से होते हैं आपका जो भी store है आप उसको दो तरीके से चला सकते हैं या तो आप उसके paid traffic लाइए paid traffic लाने के लिए आपको Google Ads चलाना पड़ेगा, Facebook Ads चलाना पड़ेगा, Instagram Ads चलाना पड़ेगा, TikTok Ads चलाना पड़ेगा अतला social media Ads चलाना पड़ेगा Google Ads and everything और दूसरा होता है search engine optimization जिसे organic traffic बोलते हैं इसमें क्या होता है कि इसमें आपको ad नहीं चलाना पड़ेगा गूगल में लोग सर्च करते हैं तो अपने आप उपर में आ जाता है पहले page में आ जाता है और देखिए पहले page में अगर आपका website आ आ गया है न तो आप इस पर paid traffic ad run कर रहा हूँ अभी डियर मेंने पहले मैंने बहुत अच्छा team hire किया है और उसको बोला कि भाईया मुझे भी Google के पहले page में rank करना है विकाद अभी मुझे SEO का अतना knowledge नहीं है मैं अपने से करूँगा मुझे बहुत time लगता है तो देखिए मेरे पाप business का fund है त गूगल के number one page में चाहिए कि अगर England में कोई भी आदमी compression socks या compression socks है compression stocking है अगर यह कुछ type करेंगे तो मेरा जो website है वो Google के पहले number पे आना चाहिए क्योंकि Google के पहले number पे आ जाएगा तो मेरा जो यह sale है यह लाखो में हो जाएगा समझ दे या विकार यह काफी useful product है मैंने product भी बहुत useful ढोना है ठीक है तो दो तरीके होते है पहला तो आपको shop चाहिए shop के लिए आप Shopify पर जाएए यह इसने आपको free trial दिया हुआ भाई इससे सब क्या चाहिए तीन महिने का यह क्या है क्यों हो रहा भाई ओके तीन महिने फ्री ट्रायल है यहाँ पर shopify.com और तीन महिने का free trial है for one month dollar ठीक है तो आप जाएए यह चार पांच मेने तो आपको ऐसी निकल जाएंगे ठीक है जानने में एक दिन में नहीं होता ही अगर आपको लग रहा है कि यह बहुत ही जल्दी मैं अमीर बन जाओ तो वैसी बात नहीं है टाइम लगता आपको सीखना पड़ेगा यहाँ मैं आपको एक view दे रहा हूं कि e-commerce जो होता हो कैसे करते हैं तो e-commerce ऐसे ही करते हैं ठीक है आपको shopify पे जाकर अपना दुकान स्टार्ट करना है पहले समान ढूनिए अब समान आप कैसे ढूनिबागा देकि कोई भी समान मठ ढूनिएगा ko MIDI का सारा समान आप एमज़ॉन में मिल जाएगा ठीक है यह बीसमान अम्मीते हैं पर आप पुछे है कि लोग क्रेचते हैं ब्रैंडिंग इसको कहते हैं पर आप पहले कफ़क्स के प्रक्राइं और लोग न नहीं करता है बहुत मैं भी Amazon मैं Amazon शॉपिंग नहीं करता हूँ ठीक है यह स्लो हो जा रहा है भाई ओके यहां पर मैंने देखिए वह website का मैंने नाम डाला है ठीक है यह देखिए यह वाली website का मैंने डाला है यह गूगल के पहले page पे है मैं डाला पारेशन शॉक्स और पहले page पे अगिया यह देखी एक मिलिएन से दो मुलियन रविनियो है यह का और यह जो बंदा आया जो और यह बैठ के करता है ठीक है तो और यह उस च्छेलीया में बैठ के यह को खेला हूऊ है मैं भी उस्चलिय यह गूगल के पहले पेच पे आ गया भाई, यह और गानिक ट्राफिक ला रहा है, मतलब कि यह एड्स के लिए पैसे नहीं दे रहा है, तो यह और बेटर है, यहां पर देखिए, मैं एड्स में लगाता हूं, तो मुझे पैसे बनते हैं, तो मुझे 30% बच जाते हैं, तो माल 500-300 डॉला मंतली चार्ज कर रही है, और वो मैंने प्रोफेशनल को ढूंडा है, विकार बिजनेस को बिजनेस के तरीके से करना है, अगर आपके पास फंड है, और आप चाहते हैं कि आपका जो e-commerce store को लेके serious हैं, थोड़ा पैसे लगेगा, तो आप पहले समान ढूंडिए पहले तो समान ढूंडा है कि कौन से समान बिखता है, कौन से समान मैं बेश सकता हूँ, ठीक है, समान बेशने के लिए आप जाईए Amazon.in पे, अगर आपको इंडिया में बेशना है, देखिए Shopify में आप कहीं से ही बेश सकते हैं, तो मैं क्या करूंगा, मैं धीर दे करके आप इक हमत कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैंने ओवर विव दिया है, आप दुकान खोले Shopify पर, Shopify पर दुकान खोलने के बाद आपके दो मेधर हैं, या तो आप सोसल मीडिया, Google Ads यूज करके आप उसे कीजिए, उसमें पैसे लेगेंगे, या तो फिर आप SEO कीजिए, सर्च इं समान वैसा होना जी जो लोग सर्च करें, मेरा जो समान है, यह बहुत ही यूसफुल और काफी अच्छा मेडिकली परपस यह समान है, और जिसे लोग काफी अच्छा सर्च करते हैं, इसलिए यह जो वेबसाइट है, जो मैंने आपको दिखाया है, वो इसका इतना सेल इतना होता है, अगें, shopify.com, यहाँ पर जाएए, store खोलिए, store खोलीजिए यार, पहले तो थो थोड़ा trial कीजिए, एक जी में नहीं होता है, पहले देखिए, start free trial, जाएए, क्या है यह आपका free trial में पैसे तो लगना नहीं है, shopify.com, मैं link डाल दूँगा, यहाँ पर जाके अपना start free trial कीजिए, कुछ नहीं करना है, email डालिएगा, आपको आपका backend मिल जाएगा, और उसके बाद आप उस पर जाके देखिए, कैसे, कैसे, क्या होता है, उसके बाद सबसे पहले काम तो आपको समान ढूनना है, कि समान भाईया कैसे ढूनते हैं, तो मैं अब बनाऊंगा इसको जाके आप यूज कर सकते हैं, एक तो मैंने आपको समान यहां पर बताया था, बजोला.net देखिए, यहां पर इसके मैंने बताया था, यह पांच-छे क्रोड रुड़ रुड़ का समान यहां पर मैंने बेचा अभी तक, अभी यह बंद किया हुआ हूँ, इसको आप आपको समान चाहिए, बेचने के लिए, उसके बाद समान मिल जाए, उसको बद आपको अच्छे से यह डिजाइन वेबसाइट बनाना पड़ेगा, बिकॉज आपका वेबसाइट पर लोग आएंगे तो उनको अच्छा लगना चाहिए, आप किसी दुकान में जाएगा, सम इंजान ऑप्टमाइसें, उसमें कोई भी कीजिए, और यह है आपका, तो अगले बार में आपको वीडियो बनाओंगा, उसमें बताओंगा कि कैसे सामान धुणते हैं, और मैंने वीडियो बनाया हुआ समान धुणने का पर और बताओंगा, समान धुणने का बहुत साथ मैं तो चाइना से धूनता हूँ alibaba.com पर इंडिया में वो वेबसाइट नहीं खुलते हैं विकाज इंडिया में Chinese app ban है पर आप चाहे तो VPN यूज करके alibaba aliexpress यूज कर सकते हैं तो दोस्तों बहुत जल्दी मैं वीडियो बनाऊँगा सामान कैसे आपको उसमें बेचने के लिए ढूनना है पर फिलाल मैं चाहता हूँ अगर आप सीरियस हैं तो amazon.com.in में जाएए amazon.com में जाएए amazon.co.uk में जाएए और देखिए कि यहां पर क्या-क्या सामान बिखता है ठीक है bestsellers में जाएए amazon.co.uk bestsellers में जाएए मैं बोलूँगा आपको बेचना तो इंडिया में क्यों बेचेगा यार अगर आपके पास shopify store आप दुनिया में कहीं भी बेच सकते हैं ठीक है क्या तो US में बेचिए या फिर UK में बेचिए आपको डॉलर और पाउंड में पैसे मिलेंगे ज्यादा मिलेंगे एक रुप्या का एक रुप्या मिलेगा आपको यहां पर आपको एक डॉलर का सवा सो रुप्या मिलेगा यहां पर आपको एक पाउंड का सवा सो रुप्या तो आप जाएएगा न वहाँ पर देखिए बेस तरह में आपको दिख जाएगा उसके बाद ऐसा जाकर सीमिलर समान ढूंड़िए शॉपीफाय पर श्टोर बनाएए श्टोर पर बनाकर आप अच्छा श्टोर बनाएए और उसको बेचिए तो दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आएगा इस वीडियो में आपको मैंने एक आउटलाइन दिया है बहुत डीटेल में तो नहीं बताया हूँ पर मैं आपको इसको आउटलाइन दिया हूँ कि कैसे आप कैसे जो E-commerce होता है जो E-commerce बिजनेस होता हूँ कैसे करते हैं आकए तो दोस्तों आपको यह वीडियो में एक और जबस वीडियो बनाऊंगा बहुत जल मिलता आ गए विडियो तब तक के लिए बाय एंड टेक केर